Hello everyone, I hope you all are doing good in your studies. तो आप जो है बार बार रिपीटेडली कमेंट सेक्शन में या फिर मेरे को व्हाट्सएप कर रहे हो कि मैम कट ऑफ के बारे में बताओ, तो देखो कट ऑफ मैं इस आपको वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ एंड uh, हम देखेंगे कि कितनी cut off according to the category जाएगी। सबसे पहले तो अब आपका ESIC का पेपर हो चुका है, सो उसकी टेंशन मत लो। अब आप पेपर दे आए हो, अब रिजल्ट ही बताएगा आप क्या करके आए हो, तो आप स्ट्रेस मत लो, उस स्ट्रेस लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। सो, पेपर जो था उसको मैं मॉडरेट में डालूंगी कि जो पेपर था टफ था काफ़ी बच्चों के लिए, जो नहीं पढ़े उनके लिए टफ था, जो पढ़े हैं जिन्होंने मेहनत की है उनके लिए मॉडरेट है, और जिन्होंने दिन रात एक किया है उनके लिए तो ये पेपर दी बेस्ट था, क्योंकि उनको ऐसा पेपर देखने को मिला है जो कि सब अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, सिर्फ वही बच्चा अटेम्प्ट कर पाएगा ये पेपर जो कि पढ़ा है, ठीक है। सो, उससे पहले देखो अब आपका ESIC का पेपर हो चुका है, तो अब आप टाइम वेस्ट मत करो, आरआरबी एंड नॉर्सेट के लिए जो है स्टार्ट कर दो अपनी प्रिपरेशन। वैकेंसीज बहुत अच्छी है, ठीक है। सो, आधा कंपटीशन तो आपका ESIC का ही निकल जाएगा जब सिलेक्शन हो जाएगा जिन बच्चों का। सो, अब कंपटीशन जो है आरआरबी में कम हो जाएगा आप लोगों के लिए। सो, अगर आप लोगों को आरआरबी के लिए बैचेस ज्वाइन करने हैं तो आप इस नंबर पे कॉल या फिर मैसेज करके ज्वाइन कर सकते हैं। रिव्यूज़ आप कम्युनिटी सेक्शन में देख सकते हैं बच्चों के, वो उनके ही रिव्यूज़ मैं वहाँ पे डालती हूँ ताकि आपका एक ट्रस्ट बिल्ड हो जाए। सेकेंडली आप देख सकते हो ESIC का पेपर जो है वो बहुत ज़्यादा टफ आया, तो हर एक पेपर जो है हम उसी तरह से लेके चलेंगे। सो, दो बैचेज हैं, वन फोर डबल नाइन का एंड टू फोर डबल नाइन का। अगर आपको थ्योरी बैच ज्वाइन करना है जो कि है फोर मंथ्स का, तो आप ये बैच जा सकते हो। इसमें आपको बेसिक से मैं करवाऊंगी। जो वन फोर डबल नाइन का बैच है वो है इंपॉर्टेंट टॉपिक का बैच, जिसमें हम थ्योरी नहीं बस इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे। ये उनके लिए है जिनकी थ्योरी अच्छी है। सो, अब आपका टाइम वेस्ट करते नहीं, कट ऑफ के ऊपर चलते हैं। सो, देखो पेपर को तो मैं एज अ मॉडरेट कह रही हूँ, और जो बच्चों ने पढ़ाई की है उनके लिए तो ये पेपर एक बहुत अच्छा था, क्योंकि ये पेपर हर कोई सॉल्व नहीं कर सकता, ये पेपर वही सॉल्व कर सकता है जिसने मेहनत की है। सो, देखो पोस्टें जो थी हमारी वो नाइनटीन थर्टी थी, एक हज़ार नौ सौ तीस पोस्टें थी। कट ऑफ की बात करेंगे, ये था हमारा जो पोस्टें डिवाइड की गई थी कैटेगरी वाइज, ठीक है। सो, अभी मैं कट ऑफ की तरफ जाऊं तो देखो जितना भी अभी तक मैंने बच्चों से बात की है और जितना भी मेरे को बच्चों ने बताया है कि उनकी इतने अटेम्प्टेशन है, सो मॉडरेटली लेके चले तो हंड्रेड से वन थर्टी क्वेश्चंस जो है अटेम्प्ट किए गए हैं, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली हंड्रेड किए गए हैं या फिर वन थर्टी के बीच में अटेम्प्टेशन रही है बच्चों की जिनकी टाइम मैनेजमेंट ठीक रही है, ठीक है। सो देखो वन फिफ्टी अगर किसी ने किए हैं तो ये समझ लो कि वो तो फिर तुक्के लगा के जय माता दी टिक करके आया है, ठीक है। सो ये वाला तो बच्चा भूल ही जाओ कि ऐसा भी कोई होगा, होगा तो बहुत ज़्यादा पढ़ा होगा भाई, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा होगा, पर इतनी नो टोटल अटेम्प्टेशन मेरे को देखने को मिली है अभी तक, ठीक है। नाइन्टी हो सकती है, ठीक है, पर वन थर्टी से ऊपर नहीं जा सकती। General category EWS, OBC, ST, ST, PWBD की ये जो है इन्होंने सीटें डिवाइड की हुई हैं। सो मैं आपको थोड़ा रफली जो बता सकती हूँ, देखो, अगर जनरल वाला कोई बच्चा है और उसने एटलीस्ट 70 से 80 एमसीक्यू सॉल्व किए हैं और उसके जो मार्क्स है 150 से 160 बन रहे हैं, ठीक है ना, इसको मैं 145 भी लिखना चाहूंगी, ठीक है, तो वो अपने आप को सेफ कैटेगरी में डाल सकता है, ठीक है ना। अगर जनरल कैटेगरी वाले बच्चे ने इतने एमसीक्यूज जो हैं उसके ठीक है, अटेम्प्ट नहीं किए, इतने एमसीक्यूज जो हैं उसके ठीक हैं, तो वो इस कट ऑफ में आ रहा है तो उसके आने के चांसेस हैं, ठीक है। ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों के लिए मैं कहूँगी अगर उन्होंने 70 से 75 एमसीक्यूज को अटेम्प्ट किया है तो उनकी जो रफली बनती है दैट इज 140 से 150 की एवरेज जो है कट ऑफ जाएगी। अब मैं बात करती हूँ जो ओबीसी वाले बच्चे हैं, इनकी भी सेम ईडब्ल्यूएस एंड ओबीसी जो है एक दूसरे के साथ कंपीट करेंगे। इनके भी अगर 70 से 75 क्वेश्चंस इन्होंने किए हैं तो इनकी जो कट ऑफ है वो भी 140 से 150 देखी जा सकती है। एक दो तीन नंबर ऊपर नीचे हो सकते हैं, अप्रॉक्स तीन हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। जो एससी वाले बच्चे हैं अगर इन्होंने 60 से 65 एमसीक्यूज जो है इनके ठीक है, ये मैं ये नहीं लिख रही कि अटेम्प्ट किए, ये मैं लिख रही हूँ कि ठीक है, ठीक है ना, तो ये बच्चों की जो एवरेज कट ऑफ जा सकती है 120 से 130 मार्क्स जो है इनके बन सकते हैं और ये कट ऑफ जा सकती है। एसटी वाले जो बच्चे हैं अगर इन्होंने 50 से 55 क्वेश्चन जो है एमसीक्यूज इनके राइट हैं तो इनकी जो कट ऑफ जा सकती है 100 से 110 जो है इनकी कट ऑफ जा सकती है। पीडब्ल्यूबीडी का जो मैं कहूंगी 168 पोस्टें हैं, सो इनका जो है ऑल इन ऑल जा सकती है, ठीक है ना, अगर इनका 50 भी जा सकती है 60 भी, तो इसकी मैं नॉर्मली कट ऑफ नहीं कहूंगी कितनी जाएगी, पर हाँ अप्रॉक्सीमेटली 60 से अगर 80 एमसीक्यूज इनके सही हैं तो इनकी भी कट ऑफ 120 से 160 के बीच में जा सकती है, ठीक है ना, 300 में से। सो ये देख सकते हो आप, ये जो मैंने मार्क लगाए हैं ये है मार्क्स। तो अगर आप इस जोन में आते हो तो तो आप सेफ हो, आपकी चांसेस हैं इन द सेफ जोन हो। अगर आपके इतने एमसीक्यूज ठीक है, नेगेटिव मार्किंग को छोड़ के, गलत जो अटेम्प्ट किए वो भी छोड़ के, अगर इतने क्वेश्चंस आपके इस कैटेगरी के हिसाब से आपने किए हैं तो ये बिल्कुल सही है। ये मैंने अनुमान लगाया है, जो मुझे मैसेजेस आए हैं, जो मैंने कमेंट सेक्शन में पढ़ा है उनसे, कल ही मैंने आपको पेपर सॉल्यूशन की वीडियो डाली थी, तो उनके हिसाब से ये मेरा जो प्रॉपरली चल रहा है और मुझे भी लगता है कि जिस हिसाब का पेपर था यही कट ऑफ जाने के चांसेस हैं। रही बात सब्जेक्ट्स की, अब देखो मैं ये नहीं कह रही कि आरआरबी का पेपर और नॉर्सेट का पेपर तो इस बार आया ही था टफ, कि आरआरबी का भी आएगा। आरआरबी का पेपर भी ऐसा ही आने वाला है, तो आप इस चीज़ को बहुत इजीली मत लेके चलो। मॉडरेट ये पेपर उन बच्चों के लिए था जो मेहनत करते हैं। क्या होता है, अगर इजी पेपर आता है तो हर कोई उसको अटेम्प्ट कर लेता है, ठीक है ना, क्योंकि फिर वो मेहनत करने का फल नहीं मिलता जो दिन रात एक करते हैं। सो ये पेपर जो है उन बच्चों के लिए बहुत अच्छा है जो मेहनत कर रहे थे, क्योंकि ये अटेम्प्टेशन वही दे सकता है, वही पेपर ये कर पाएगा जो बच्चा पढ़ा होगा। अदरवाइज अगर आप जय माता दी टिक करके आओगे तो ये पेपर वो वाला नहीं था, ठीक है ना। सो, अ, मैं फिर से आपको यही दोहराऊंगी कि अब इसका टेंशन मत लो, अब आरआरबी एंड नॉर्सेट की तरफ चल लो, ठीक है। आप अगर बैचेस को ज्वाइन करना है तो आप मेरे से बात करके इस नंबर पे कॉल या फिर मैसेज करके आज ही बैचेस जो है वो ज्वाइन कर सकते हो, सेवन नाइन सेवन थ्री टू। मैं आपको थोड़ी सी डिटेल दे देती हूँ। अगर आप आरआरबी एंड नॉर्सेट के लिए मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो दो बैचेस हैं, वन फोर डबल नाइन, एक है टू फोर डबल नाइन। जो वन फोर डबल नाइन का बैच है ये है मेरा थ्री मंथ्स का बैच। इसमें आपकी, अगर आप ये बैच तभी ज्वाइन करना अगर आपके बेसिक क्लियर है। इसमें मैं आपको करवाऊंगी important topics of all the subject, MCQ classes, test series and doubt classes. Live and recorded रहेगा, आप लाइव भी लगा सकते हो, आपको रिकॉर्डिंग्स भी रोज मिलेंगी। टू फोर डबल नाइन का बैच उन बच्चों के लिए है जिनका बेस ही नहीं क्लियर। ये पेपर देख के आप लोगों को पता चल गया होगा कि आपका बेस कैसा है, बहुत ही अच्छा पेपर था, ठीक है। सो इसमें सबसे पहले हम बेसिक करेंगे एनाटॉमी फिजियोलॉजी, जो बेसिक है, जो कि हमें रूट्स अपनी स्ट्रॉन्ग करनी है। उसके बाद हम थ्योरी करेंगे हर एक सब्जेक्ट की, देन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की तरफ फोकस जाएगा, एमसीक्यू क्लासेस होंगी, टेस्ट सीरीज, डाउट क्लासेस। ये भी बैच जो है आप लोगों का लाइव प्लस रिकॉर्डेड है। सो आप कोई भी बैच जो है ज्वाइन कर सकते हो, seven nine seven three two four four zero eight nine पे मैसेज या फिर कॉल करके मेरे साथ बात करके। बहुत ही अच्छी वैकेंसी थी एसआईसी की, बम्पर वैकेंसी थी। अब जो बच्चे ने टाइम पे पढ़-, पढ़ाई की है, एक डिसिप्लिन में किया है, वो कर जाएगा। सो मिलती हूँ कल आपको नई सीरीज के साथ। Till then all the best and do hard work.